जय हिंद, वंदे मातरम। साथियों, आज की वीडियो में एग्जाम देने से पहले हम आपको 100 क्वेश्चंस कराऊंगा जो कि चुनिंदा प्रश्न है। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, पेनिसिलिन का आविष्कार किसने किया? पेनिसिलिन का आविष्कार जो है अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने किया है, option number B. Question number two देखिए, यहाँ पर चार मीनार, चार मीनार का निर्माण जो है किसने करवाया था? चार मीनार का निर्माण जो है कुलू, अ, कुली कुतुब शाह ने करवाया है, ठीक ना, ऑप्शन नंबर सी। चार मीनार है कहाँ? हैदराबाद में है, ठीक ना, हैदराबाद जो कि तेलंगाना की राजधानी है। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री, चार मीनार कहाँ पर है? अभी मैंने आपको कहाँ बताया, हैदराबाद में, तो ऑप्शन नंबर सी को आंसर कीजिए। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखिए चार नंबर, मानव शरीर का एकमात्र अंग जो फिर से विकसित हो सकता है वह कौन है? जैसे कि छिपकली को जानते हैं ना, छिपकली का कोई भी पार्ट अगर कट या फिर कहीं भी, अ, ज-, अ, मतलब जो है फ्रैक्चर हो जाए तो अगर वो छिपकली जिंदा रह जाएगा ना तो वो फिर से विकसित हो जाएगा। जैसे कि छिपकली का पूंछ अगर कट जाए तो देखिएगा उसका फिर पूंछ आ जाएगा, लेकिन मानव में ऐसा नहीं होता है। लेकिन एकलौता चीज है मानव में जो कि फिर से विकसित हो सकता है, तो वो है आपका जिगर, जिसको लीवर कहते हैं, ठीक ना। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे आंसर कीजिए। लीवर का वजन पूछ लेता है कभी-कभी, तो ये होता है डेढ़ से दो किलोग्राम के बीच होता है लीवर, ठीक ना, जिसको hindi में जिगर कहते हैं। अगला देखिए, हवा के परागण को क्या कहते हैं? हवा के परागण को एनिमोफिली कहते हैं, ठीक ना, एनिमोफिलाई कहिए या फिर एनिमोफिली, एनिम-, एनिमोफिलाई इसको ज्यादा कहिएगा तो बेहतर रहेगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, भारत का राष्ट्रीय गीत किसने लिखा? भारत का राष्ट्रीय गीत लिखा है Bankim Chandra Chatterjee, option number B. राष्ट्रगीत है क्या? वंदे मातरम। राष्ट्रगान, राष्ट्रगान क्या है? जनगण मन अधिनायक जय है। और राष्ट्रगान किसने लिखा है? रविंद्रनाथ टैगोर जी, ठीक ना। और रविंद्रनाथ टैगोर जी को जो है उन्नीस सौ तेरह में नोबेल पुरस्कार भी दिया गया था गीतांजलि के लिए। और एक प्रश्न पूछता है कि बांग्लादेश जो कि भारत का पड़ोसी देश है, बांग्लादेश का राष्ट्रगान कौन लिखा है? तो यही है रविन्द्रनाथ टैगोर जी, जो कि भारत के राष्ट्रगान और साथ ही बांग्लादेश के भी लिखे हैं। बांग्लादेश का राष्ट्रगान का नाम है हमार सोनार बांग्ला, ठीक ना। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, टी शब्द किस खेल से जुड़ा है? टी जो है किसी खेल में इस्तेमाल होता है, उस खेल का नाम बताना है। टी शब्द का इस्तेमाल गोल्फ में होता है, option number C. Question number eight देखिए, किस क्रांतिकारी ने खुद से मौत को गले लगाया था? तो ये आप मूवी में भी देखे होंगे, चंद्रशेखर आजाद, भगत सिंह मूवी देखिएगा ना तो उसमें चंद्रशेखर आजाद जो है पेड़ के पीछे खुद को आ, मतलब कर लेता है, समझ लीजिए गोली मार लेता है अपने आप को। तो अच्छा है, इसका कहना यह था कि हम जिंदा में कभी जो है फिरंगी के हाथ नहीं लगेंगे, नहीं लगने दिया। यही होता है भारत के शेर। किस योगदान के लिए एडवर्ड जेनर प्रसिद्ध है? एडवर्ड जेनर जो है टीका के लिए जाना जाता है, ऑप्शन नंबर ए, टीका की खोज यही की है एडवर्ड जेनर। क्वेश्चन नंबर टेन, किस भारतीय राजा ने पूर्व एशिया के हिस्सों की जीत के लिए नौ सैनिक शक्ति का इस्तेमाल किया था? तो उस राजा का नाम है Rajendra Chola, option number C. Question number eleven देखिए, ग्यारह नंबर, इनमें से किस देश में बंदरगाह नहीं है?
ठीक ना, तो ये होगा आपका कजाखस्तान। यहाँ पे समुद्र ही नहीं है तो बंदरगाह कहाँ से होगा। अगला देखिए बारह नंबर, इसमें तो कोई दम है ही नहीं। मधुबनी चित्रकला शैली किस राज्य से संबंधित है? यह है आपका बिहार का, ऑप्शन नंबर सी। अगला देखिए, विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल कौन है? रेगिस्तान जिसको कहते हैं, यह होगा सहारा, ऑप्शन नंबर सी। और पूछा जाता है सहारा मरुस्थल कहाँ में है, तब फंस जाता है, यह है अफ्रीका में। और इसका क्षेत्रफल जो है चौरासी हजार वर्ग किलोमीटर है। क्वेश्चन नंबर चौदह देखिए, भारतीय रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण कब हुआ? भारतीय reserve bank, reserve bank of India का नेशनलाइज कब हुआ? तो ये हुआ था उन्नीस सौ उनचास में, ऑप्शन नंबर सी 1949। और इसकी स्थापना कब हुई? एक अप्रैल 1935, ठीक ना, लेकिन नेशनल हुआ उन्नीस सौ, बनाया गया था उन्नीस सौ उनचास में। इनमें से कौन सी घट, घटना भूकंप का कारण बनती है? तो ये हो जाएगा ज्वालामुखी विस्फोट के कारण जो है भूकंप होता है। हम हम जो देखते हैं पृथ्वी डोलने लगती है, यही ज्वालामुखी विस्फोट होने के कारण। अगला देखिए सोलह नंबर, डीपीटी वैक्सीन में पी किसे संदर्भित करता है? यानी कि अगर आपको डीपीटी का फुल फॉर्म पता हो तब आप पी को आसानी से बता सकते हैं। तो पी का मतलब होता है पर्टुसिस, ठीक ना, ऑप्शन नंबर बी। इसका पूरा नाम होता है डीपीटी का full form diphtheria pertussis tetanus toxoid. अगला देखिए टमाटर क्या है? टमाटर तो आप मार्केट में बहुत देखते हैं, लेकिन आपको हैरानी होगी, टमाटर जो है फल है, ठीक ना, सब्जी में नहीं आता है ये। और ये टमाटर क्या है? फल है, यानी कि आपका फ्रूट हो गया। और यहाँ पे पूछा जाता है कि टमाटर में क्या पाया जाता है? लाइकोपिन पाया जाता है, लाइकोपिन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चंद्रशेखर सीमा किस पर लागू होती है? चंद्रशेखर सीमा की बात करें ये सितारों पर लागू होते हैं, ऑप्शन नंबर ए। चंद्रशेखर भारतीय मूल के अमेरिका के नागरिक हैं और चंद्रशेखर ने ब्लैक होल सीमा को दर्शाया है कि कोई तारा की सीमा क्या है, ठीक ना। और इन्हें उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में नोबेल पुरस्कार दिया गया था, किन्हें? चंद्रशेखर जी को दिया गया था। अगला देखिए, प्रदूषण में सूचकांक एसपीएम का पूर्ण रूप क्या है? एसपीएम का फुल फॉर्म पूछा गया है, ये आपका बिहार पुलिस में भी पूछा गया है, यही जो हुआ था ना इधर, सॉरी बिहार दरोगा को जो 25 दिसंबर को पेपर हुआ था इधर दो महीना पहले, उसमें पूछा गया था ये एसपीएम का फुल फॉर्म। तो इसका हो जाएगा suspended particulate matter, option number B, ठीक ना, सस्पेंडेड पार्टिकुलेट मैटर। अगला देखिए, बर्लिन की दीवार को किस वर्ष ध्वस्त किया गया था? बर्लिन की दीवार जो है उन्नीस सौ नवासी में ध्वस्त हुआ था, ऑप्शन नंबर बी 1989। अगला देखिए 21 नंबर प्रश्न, यूमामी क्या है? यूमामी क्या है? यूमामी जो है स्वाद का प्रकार है, टेस्ट ऑफ मतलब टेस्ट का जो है ये का सोर्स हो गया, ठीक ना, समझ गए ना, टेस्ट चेक करने वाला यूमामी है। और यूमामी का स्वाद का प्रकार जो है, स्वाद का पता जीभ द्वारा पता लगाया जाता है, ठीक ना।
22 नंबर देखिए, इनमें से कौन एक प्रमुख मनोवैज्ञानिक थे? मनोवैज्ञानिक के बारे में पूछा गया है, इनमें हो जाएगा आपका Sigmund Freud, option number C. 23 number देखिए, चिकित्सा विज्ञान का जनक किसे माना जाता है? मेडिकल क्षेत्र के जो है पिता किसे कहा जाता है? चिकित्सा विज्ञान का पिता, ये होगा आपका हिप्पोक्रेटस। इसको आप जरूर रख लीजिएगा याद, ये कई बार रिपीट हुआ है। और पिता के बारे में कहीं आ, मतलब प्रश्न पूछ लेता है, जैसे कि इतिहास का पिता किसे कहा जाता है, हेरोडोटस, वैसे करके प्रश्न पूछता है। तो चिकित्सा का विज्ञान जो है हिप्पोक्रेटस को कहा जाता है। 24 नंबर देखिए, लोकसभा के सदस्य के रूप में चुने जाने की न्यूनतम आयु क्या है? लोकसभा का जो सदस्य बनता है ये कम से कम इसकी आयु जो है 25 वर्ष होनी चाहिए। इसी के साथ साथ जो है प्रधानमंत्री भी बन सकते हैं 25 वर्ष की आयु में। जैसे कि भारत के वर्तमान प्रधानमंत्री कौन है? नरेंद्र मोदी जी है। राष्ट्रपति बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? 35 वर्ष। और वर्तमान में राष्ट्रपति है रामनाथ कोविंद जी। उपराष्ट्रपति बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? 35 वर्ष। और वर्तमान में उपराष्ट्रपति है एम वेंकैया नायडू। लोकसभा अध्यक्ष बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? 25 ईयर्स। और वर्तमान में है ओम बिरला साहब। 25 नंबर प्रश्न, विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किसने की थी? विजयनगर साम्राज्य की स्थापना हरिहर और बुक्का ने किया था। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 26 नंबर, वायु में प्रकाश की चाल कितनी होती है? हवा में ये जो लाइट होता है या फिर सूर्य की रोशनी को आप देखिएगा, ये कहने का मतलब है कि हवा में इसकी चाल कितनी होती है, तो बहुत तगड़ा होता है, तीन गुना दस पे पावर आठ मीटर पर सेकेंड। समझ सकते हैं एक सेकेंड में ये कितना यात्रा कर सकती है। तो बी को आंसर कीजिए, three into ten to the power eight metre per second. Twenty seven number प्रश्न, भारत में वर्ष 1919 में कौन सी एक बड़ी घटना घटी थी? तो मैंने आपको कई बार इतिहास वाले वीडियो में बताया था कि भारत में 1919 में जालियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था, यानी कि जालियांवाला बाग नरसंहार। तारीख क्या थी? 13 अप्रैल 1919, बैसाखी पूर्णिमा के दिन, ठीक ना, पूर्णिमा होता है ना, तो वही है बैसाखी पूर्णिमा का दिन जो है 13 अप्रैल 1919 को जालियांवाला बाग नरसंहार हुआ था 1919 में। और इससे जुड़े कौन थे? जनरल डायर, बहुत समझ सकते हैं वो कमीना इंसान था। 28 नंबर देखिए यहाँ पे कागज, कागज जो हम लोग पेपर जिसको बोलते हैं, कागज का आविष्कार जो है किस देश में हुआ था? तो ये हुआ था चीन में, ऑप्शन नंबर ए। और कागज जो है ये पौधा यानी कि एक पेड़ से निकलता है, ठीक ना, उस पेड़ का क्या नाम है? उस पौधे का नाम है पेपरस। तो पेपरस से ही बना दिया पेपर, ठीक ना, पेपरस जो है पौधा का नाम है, इसी नाम को कन्वर्ट कर दिया पेपर में, जिसे हम लोग आम भाषा में कहते हैं पेपर और कागज भी कहते हैं।
ट्वेंटी नंबर प्रश्न, ट्वेंटी नाइन प्रश्न नंबर देखिए, बाईचुंग भूटिया ये एक खिलाड़ी है, भारतीय खिलाड़ी है, ये किस खेल से संबंधित है? तो ये हो जाएगा फुटबॉल से, जैसा कि आप लोग चित्र में ही देख के समझ गए होंगे कि ये फुटबॉलर है। इनका नाम है बाईचुंग भूटिया और ये एक पूर्व भारतीय फुटबॉलर है और ये भारत के सिक्किम राज्य से जुड़ा हुआ है, इसलिए बाईचुंग भूटिया को सिक्किमी स्नाइपर के रूप में जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर तीस देखिए, किसी, किस सिंधु घाटी स्थल को काली चूड़ियों के शहर के रूप में जाना जाता है? काली चूड़ियों का एक शहर है, चूड़ी जैसे होता है ना महिला पहनती है, इसी के लिए, इसी के नाम पर जो है काली चूड़ी एक शहर है, ये जो है कालीबंगा से संबंधित है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे रखिएगा ध्यान, जैसे कि कालियो चूड़ी, काली चूड़ियों का शहर जो है कालीबंगा को कहा जाता है। जैसे बिहार का योग नगरी किसे कहा जाता है? मुंगेर को। सिल्क सिटी किसे कहा जाता है? भागलपुर को। और जैसे खगड़िया में आप लोग देख लीजिएगा मक्का, मक्का के क्षेत्र में ये एशिया में नंबर वन है जिला, ठीक ना। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन देखिए, योशिहिदे सुगा किस देश के प्रधानमंत्री बने हैं? योशिहिदे सुगा जो है जापान के प्रधानमंत्री बने हैं और जापान की राजधानी है टोक्यो और यहाँ की करेंसी क्या है? येन, ठीक ना, Y E N. Twenty thirty three number देखिए, द गोल्डन गर्ल, एक महिला यानी कि एक लड़की को द गोल्डन गर्ल कहा जाता है, उसका आ, वो कौन है? तो वो है आपका पीटी उषा। पीटी उषा को जो है द गोल्डन गर्ल के नाम से जाना जाता है और पीटी उषा को पायोली एक्सप्रेस भी कहा जाता है, ठीक ना। पायोली एक्सप्रेस के नाम से कौन जाने जाती है? पीटी उषा, और द गोल्डन गर्ल भी इन्हीं को कहा जाता है। कर्णम मल्लेश्वरी की बात करें तो ये जो है ओलंपिक में पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला है, ठीक ना, भारोत्तोलक। और मिल्खा सिंह की बात करें तो ये एक भारतीय खिलाड़ी है और इन्हें द फ्लाइंग सिख के नाम से जाना जाता है। मिल्खा सिंह आप लोग मूवी देख लीजिएगा, ये एक मोटिवेशनल मूवी है स्टूडेंट के लिए, आप लोग जरूर देखिएगा। मिल्खा सिंह मूवी देखने के बाद आपके अंदर जो है एक ऊर्जा उत्पन्न होगी। थर्टी थ्री नंबर देखिए, लक्षद्वीप का कुल क्षेत्रफल क्या है? लक्षद्वीप जो है एक केंद्र शासित प्रदेश है और इसका वर्ग आ, ये जो क्षेत्रफल है 32 यानी कि 32 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। और लक्षद्वीप का पुराना नाम कई बार पूछा जा चुका है, लक्षद्वीप का पुराना नाम है लाइका डाइव, लाइका डाइव, और ये भारत का सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश है, ठीक ना। लक्षद्वीप की राजधानी कहाँ है ये पूछा गया है एक बार, कावारती है, कावारती एक शहर है। और लक्षद्वीप जो है केरल उच्च न्यायालय के अधिकार क्षेत्र में आता है। और लक्षद्वीप में कुल मिलाकर कितने द्वीप हैं तो 36 यानी कि 36 द्वीप हैं।
अगला प्रश्न देखिए 34 नंबर, एम आई सी आर में सी का विस्तृत रूप क्या है? What is the full form of M I C R? M I C R का पूरा नाम होता है करेक्टर, सॉरी देखिए यहाँ पे पूछा गया है सी का पूरा नाम, तो यहाँ पे आपको अगर एम आई सी आर का पूरा नाम पता है तब आप जो है सी का मतलब बता सकते हैं, ठीक ना। तो एम आई सी आर का पूरा नाम होता है magnetic ink character recognition, magnetic ink character recognition. और यहाँ पे आप देखिएगा एम आई सी आर जो है ये वाला है, ठीक ना, यहां पर भी है और यहां पर भी है। ये जो है दरअसल होता क्या है कि भारत में जितने भी बैंक है और जो बैंक चेक तैयार करता है ना, नहीं बोलता है कि हम आपको चेक काट के दे देंगे 2 लाख रुपया का चेक भंजा लेना जा करके, तो वही है चेक। और चेक में ये जो है ना चेक को ओरिजिनल यानी कि डुप्लीकेट कोई नहीं बनावे, इसलिए इसको तैयार किया जाता है एम आई सी आर का। और इसमें सी का मतलब होता है करेक्टर, पूरा नाम होता है मैग्नेटिक इंक करेक्टर रिकॉग्निशन। अगला देखिए 35 नंबर, गांडी कोटा घाटी किस राज्य में स्थित है? गांडी कोटा एक ये घाटी है, ये आंध्र प्रदेश में है, ऑप्शन नंबर डी। अगला देखिए 36 नंबर कंप्यूटर का प्रश्न है, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल का उपयोग किसके लिए किया जाता है? माइक्रोसॉफ्ट जो है एमएस ऑफिस का एक प्रोडक्ट है और इसमें जो है स्प्रेडशीट को तैयार किया जाता है, जैसा कि आप लोग देख लीजिएगा। बेसिकली ये जो है बैंकिंग क्षेत्र में ज्यादा इस्तेमाल होता है इसका, यानी कि कैलकुलेशन करने के लिए ऑटोमेटिक, जैसे कहीं भी आ, क्या बोलते हैं, मतलब कैलकुलेशन समझ सकते हैं कि जल्दीबाजी में जो है हिसाब तैयार करना, कितना व्यक्ति कहाँ पे, वो आप कैलकुलेशन करने के लिए इस्तेमाल होता है माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल का। जैसे हम लोग ये जैसे वीडियो बना रहे हैं, ये है पावर पॉइंट का कमाल है। अगला देखिए यूनेस्को की स्थापना कब हुआ था? एक्सेल में क्या होता है स्प्रेडशीट, और ये जो वीडियो आप देख रहे हैं ना, ये पूरा का पूरा वीडियो हम कंप्यूटर में बनाते हैं, किस चीज में? पावर पॉइंट में, ठीक ना। तो आप ध्यान रखिएगा, पावर पॉइंट का कमाल आपसे पूछा जाए तो आप समझ लीजिएगा कि प्रेजेंटेशन से संबंधित है। अगला देखिए यूनेस्को की स्थापना कब हुआ था? यूनेस्को की स्थापना जो है आपका 1945 में हुआ है, ऑप्शन नंबर डी। यूनेस्को का पूरा नाम क्या है? United Nations Educational Scientific and Cultural Organisations, और इसकी स्थापना जो है 16 नवंबर 1945, और यूनेस्को का हेडक्वार्टर है पेरिस में, पेरिस फ्रांस की राजधानी है। अगला प्रश्न देखिए, कालबेलिया लोकगीत और नृत्य किस राज्य से संबंधित है? कालबेलिया के बारे में कई बार पूछा जा चुका है, यह राजस्थान से संबंधित है। अगला देखिए 39 नंबर, कंप्यूटर का दिमाग किसे कहा जाता है? कई बार मैंने आपको बताया है कंप्यूटर का दिमाग जो है सीपीयू को कहा जाता है। जैसे हमारे बॉडी में दिमाग होता है तब ना हम कुछ कर पाते हैं, अच्छा खराब जो भी करते हैं, तो उसी तरीके से जो है कंप्यूटर में भी दिमाग होता है, उसको कहा जाता है सीपीयू। ये जो है नेचुरल वाला नहीं है, मतलब इसको तैयार किया गया है। दिमाग मतलब इसको दिमाग कहते हैं, माइंड कहा जाता है। सीपीयू का पूरा नाम क्या होता है? सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, ठीक ना।
अगला देखिए यहाँ पे 40 नंबर प्रश्न, 40 नंबर, सागा दाबा सबसे बड़े बौद्ध त्योहारों में से एक है, ये किस राज्य में मनाया जाता है? सागा दाबा जो है ये आपका सिक्किम से संबंधित है और ये गौतम बुद्ध के जन्म, ज्ञान और निर्वाण के प्राप्ति के लिए मनाया जाता है। आप देख सकते हैं सागा दाबा जो है इस तरीके से मुखरा पहन के मनाया जाता है। अगला देखिए 41 नंबर प्रश्न, राज्य हड़प नीति की शुरुआत किसने की थी? राज्य हड़प नीति की शुरुआत लॉर्ड डलहौजी ने किया है। Option number B is the right answer. 42 number प्रश्न आप देख लीजिए, यहाँ पे आप चित्र देख लीजिए, ये है आप आम भाषा में इसको सिक्कड़ कहते हैं, ठीक ना, लॉक करने के लिए या फिर ग्रिल वगैरह घर में दरवाजा होता है ना, उसी प्रकार से ये भी होता है किसी को लॉक करने के लिए। तो देखिए यहाँ पे प्रश्न क्या है, मोर्चा लगने से बचाने के लिए लोहे पर एक सुरक्षात्मक जस्ते का विलेपन किया जाता है, इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? साफ भाषा में यहाँ पे कहें मोर्चा का मतलब जंग लगना, नहीं कहता है कि लोहा में जंग लग गया, तो जंग लगने से बचाने के लिए हम लोग एक प्रक्रिया को करते हैं, उस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? जस्तीकरण कहते हैं। क्या कहते हैं? जस्तीकरण। 43 नंबर प्रश्न देखिए, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद ये कहता है कि लोकसभा में एक अध्यक्ष और एक उपाध्यक्ष होगा? तो ये होगा आपका संविधान अनुच्छेद 33 कहता है, ठीक है ना, 93, तिरानवे नंबर। अगला प्रश्न देखिए 44, इंसुलिन की कमी के कारण कौन सी बीमारी होती है? इंसुलिन की कमी के कारण जो है डायबिटीज होता है। देखते होंगे आप कई सारे युवा या फिर आदमी जो कहते हैं कि हमको डायबिटीज है, उसमें एक्चुअली क्या होता है कि उसको इंसुलिन की कमी के कारण रहता है, जिसके बाद वो जो है डायबिटीज का शिकार, शिकार हो जाते हैं, डायबिटीज मेलिटस, ठीक ना। 45 नंबर देखिए, वायुमंडल में कुल कितने परतें हैं? वायुमंडल में जो है कुल मिलाकर छह परतें हैं। ऑप्शन नंबर सी, कौन कौन? क्षोभ मंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल, ताप मंडल, आयन मंडल और बाह्य मंडल। अगला देखिए 46 नंबर, भारत की दूसरी सबसे बड़ी नदी घाटी कौन सी है जो देश के 10% क्षेत्र को घेरती है? तो ये हो जाएगा आपका गोदावरी नदी। जैसे कि भारत की सबसे लंबी नदी है ना गंगा नदी, तो गंगा नदी जो है राष्ट्रीय नदी भी है भारत की, उसी प्रकार दूसरे नंबर की लंबी नदी है गोदावरी नदी, और गोदावरी नदी का उद्गम स्थल जो है त्र्यंबकेश्वर है महाराष्ट्र में, और इस नदी का मुहाना जो है यानी कि गिर जाती है यह नदी कहाँ, बंगाल की खाड़ी में जाकर खत्म हो जाती है। और ये गंगा नदी के बाद गोदावरी नदी भारत की दूसरी सबसे लंबी नदी है, और गोदावरी नदी की लंबाई जो है एक हजार चार सौ पंद्रह पैंसठ किलोमीटर है, one hundred one thousand four hundred sixty five kilometre. अगला देखिए 47 नंबर, भूकंप को मापने में उपयोग किए जाने वाले तीव्रता के पैमाने की सीमा क्या होती है? तो ये होती है 1 से 12 तक, यानी कि जैसे कि भूकंप आता है उसको हम लोग कैसे मापते हैं कि ये कितना स्पीड में आया था? तो ये एक डिवाइस होता है रिएक्टर स्केल। क्या होता है? रिएक्टर स्केल। वहीं पर जो है भूकंप की तीव्रता को मापते हैं कि कितना स्पीड में था, और उसमें जो है कॉलम एक से बारह तक के बना रहता है, ऐसे करके दो तीन चार पांच छह ऐसे करके बारह तक को जो है माप सकते हैं कि ये कितना स्पीड में आया और कितना खतरनाक था। तो क्या नाम है? रिएक्टर स्केल। अगला देखिए, दिल्ली की पहली मेयर कौन थी? दिल्ली की पहली मेयर जो है अरुणा आसफ अली थी। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। 49 नंबर देखिए यहाँ पे आतिश ए चिनार, ठीक ना, आतिश ए चिनार जो है ये फ्लेम ऑफ चिनार के नाम से भी विख्यात प्रसिद्ध है। ये किस राजनेता की आत्मकथा है? फ्लेम ऑफ चिनार जो है ये एक आत्मकथा है शेख मोहम्मद अब्दुल्ला का, ऑप्शन नंबर ए। 50 नंबर प्रश्न देखिए, झारखंड बिहार से कब अलग हुआ था? झारखंड बिहार से अलग हुआ था 15 नवंबर, सॉरी देखिए यहाँ पे आंसर होगा सी नंबर, ठीक ना, यहाँ पे ये गलती हो गया है, इसको आप आंसर नहीं कीजिए। यहाँ पे होगा 15 नवंबर 2000 को जो है झारखंड बिहार से अलग हुआ था। 1 नवंबर 2000 को कौन कौन से राज्य भारत में बने थे वो आपको मैं बता देता हूं। उत्तरांचल बने थे, ठीक ना, उत्तरांचल बना था 1 नवंबर को, और 2000 में आपका छत्तीसगढ़ भी बना था। लेकिन 15 नवंबर यहाँ पे राइट आंसर होगा, झारखंड जो है बिहार से अलग हुआ था, यानी कि झारखंड जो है 15 नवंबर 2000 को बन गया था राज्य। और देखिए आगे बढ़ने से पहले आपको बता दें कि वीडियो को लाइक जरूर कर दें अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो, और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिएगा वीडियो खत्म होने के बाद। और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद ये बेल आइकन को क्लिक करने के बाद ध्यान रखिएगा बगल में बनेगा ऐसा एक बेल आइकन ऑल, इसको क्लिक करके रखिएगा, तब आपको नया नोटिफिकेशन का वीडियो का सबसे पहले आप ही तक पहुंचेगा। अगला देखिए 51 नंबर देखिए, प्रथम भारतीय संचार उपग्रह कौन था? प्रथम संचार यानी कि सैटेलाइट जो था ये आपका आर्यभट्ट था, ऑप्शन नंबर ए। 52 नंबर प्रश्न देखिए, इनमें से किसे एक टूटा हुआ तारा कहा जाता है? टूटा हुआ तारा आप रात में अक्सर देखते होंगे, ऊपर देखिएगा ना तो लगेगा कि तारा जो है स्पीड में किधर कहीं जा रहा है, तो वे जो है टूटते हुए तारा जो उसी को कहा जाता है, और ये होता है अंश एवं अवशेष को कहा जाता है, तो ऑप्शन नंबर सी। अगला देखिए 53 नंबर देखिए, शिमला समझौता 1972 पर किनके द्वारा हस्ताक्षर किया गया था? शिमला समझौता जो है 1972 में हुआ था, इंदिरा गांधी और जेड ए भुट्टो द्वारा हस्ताक्षर किया गया था, तो ऑप्शन नंबर सी। शिमला समझौता कौन किन दो देशों के बीच हुआ था? भारत और पाकिस्तान के बीच। उस समय भारत के प्रधानमंत्री थे इंदिरा गांधी जी और पाकिस्तान के थे भुट्टो, जेड ए भुट्टो 1972 में। भारत के पंद्रहवें प्रधानमंत्री का नाम बताइए, तो यही है वर्तमान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, भारत के पंद्रहवें नंबर के प्रधानमंत्री है। अगला देखिए 55 नंबर प्रश्न, एक एक दिन भी लोकसभा नहीं जाने वाला प्रधानमंत्री कौन है? तो ये होगा आपका Chaudhary Charan Singh, option option number A 56 नंबर देखिए, अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष विश्वविद्यालय का मुख्यालय कहाँ है? इंटरनेशनल स्पेस यूनिवर्सिटी, ये हो जाएगा आपका फ्रांस में, ऑप्शन नंबर डी। और अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष विश्वविद्यालय की स्थापना उन्नीस सौ सतासी में हुआ है। और एक बात आपको ध्यान रखना है, कई बार प्रश्न पूछा गया है कि दुनिया का पहला देश जिसने अंतरिक्ष क्षेत्र में कदम रखा था उनका क्या नाम है, तो रूस है। जैसे कि अभी आपने न्यूज में अक्सर देख रहे होंगे, रूस और यूक्रेन के बीच जो है युद्ध हो रहा है, तो यही है रूस जो कि अंतरिक्ष में सबसे पहले कदम रखा था। अगला देखिए 57 नंबर, भारतीय मुद्रा नोटों की छपाई के लिए उपयोग की जाने वाली सामग्री का नाम बताइए। जैसे कि करेंसी यानी कि रुपया जो बनता है नोट इंडिया वाला, इसमें कौन कौन सी चीजों का उपयोग करके जो है ये बनाया जाता है, तो ये हो जाएगा कपास एवं कपास के लत्ते से बनाया जाता है। कपास की खेती होती है और यही कपास से जो है भारत की नोट को तैयार किया जाता है, मतलब मेन सोर्स है वही। भारत और पाकिस्तान के बीच नियंत्रण रेखा जिसको इंग्लिश में एलओसी कहते हैं, ये कब लाया गया था? तो ये लाया गया था 1972 में, ऑप्शन नंबर बी। जब भारत और पाकिस्तान के बीच बांग्लादेश के लिए युद्ध हुआ था 1971 में, उसके बाद एलओसी को लाया गया है। अगला देखिए 59 नंबर, शोर। शेर, शोर मतलब क्या? यहाँ पे शेर मत इसको समझ लीजिएगा, शोर मतलब हल्ला गुल्ला, आवाज, ठीक ना। तो आवाज के किस स्तर से ऊपर का शोर कान में दर्द एवं क्षति का कारण होता है? यानी कि हमारा कहीं कहीं आप देखते होंगे जैसे कि डीजे वगैरह बजता है तो वहां पे अचानक कान दर्द करने क्यों लगता है? तो ये जो होता है इसके कारण जो है डीजे जो है 130 डेसिबल से अधिक आवाज देता है, इसके कारण जो है हमारा कान दर्द करने लगता है। तो आप ध्यान रखिएगा 130 डेसिबल से ज्यादा होने के बाद जो है हमारा कान जो है दर्द करने लगता है और ये ज़्यादा, बहुत ज़्यादा आवाज़ हो जाती है। और साधारण बातचीत करने के लिए हम लोग थोड़ा सा मतलब 30 से 35 डेसिबल में हम लोग आसानी से बातचीत और सुन भी सकते हैं, हमको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, मतलब हमें। अगला देखिए 60 नंबर देखिए, अरुणाचल प्रदेश की राजधानी कहाँ है? Where is the where is the capital of Arunachal Pradesh? तो इसकी राजधानी हो जाएगा ईटानगर, ऑप्शन नंबर सी। इकसठ नंबर प्रश्न देखिए, कैंटन टावर, ये है कैंटन टावर, ये किस देश में स्थित है? ये है चीन में, ऑप्शन नंबर ए को यहाँ पर लॉक कीजिए। अगला देखिए 62 नंबर, पादप विज्ञान यानी, यानी कि फिटोलॉजी, फिटोलॉजी में किसका स्टडी किया जाता है, अध्ययन किया जाता है मतलब, तो ये हो जाएगा आपका पौधा, यानी कि पेड़ पौधा का जो स्टडी होता है, यानी कि पढ़ाई लिखाई, इसको कहते हैं फिटोलॉजी, ठीक ना। अच्छा, जीव विज्ञान एवं जंतु विज्ञान का पिता मतलब जनक किसे कहा जाता है? अरस्तु को कहा जाता है। जैसे इतिहास का पिता किसको कहते हैं बताइएगा, ये भी आप नीचे कमेंट में, ठीक ना। हीरोडोटस के कहते हैं शायद, देख लीजिएगा, शायद क्या कंफर्म है। हीरोडोटस को इतिहास का पिता कहा जाता है, जीव विज्ञान का पिता अरस्तु को कहा जाता है। अगला देखिए 63 नंबर, चेचक किस वायरस के कारण से होता है? चेचक जो जिसको हम लोग छोटी माता या फिर बड़ी माता जैसे कहते हैं, जैसे घरेलू भाषा में कहते हैं कि देवी माता आ गया है, बॉडी में नहीं होता है दाना दाना, चेचक, ये जो है किस वायरस के कारण होता है? वेरिसेला वायरस के कारण होता है, ऑप्शन नंबर बी।
लेकिन होता है ये वायरस के कारण। लेकिन यहाँ पे देखिएगा अंधभक्ति में कहता है कि देवी माँ आ गया है, ऐसा कुछ नहीं होता है, वेरिसेला वायरस के कारण होता है चेचक। कीमोथेरेपी किस रोग के उपचार के लिए दी जाती है? कीमोथेरेपी जो है ये आपका कैंसर में उपयोग होता है, यानी कि कैंसर जिस पेशेंट को रहेगा उसमें जो है कीमोथेरेपी का उपचार करके उसको ठीक करते हैं, ठीक। अगला देखिए 65 नंबर, श्रवण बेलगोला कहाँ है? ये इतिहास का प्रश्न है। श्रवण बेलगोला जो है ये आपका कर्नाटक में है, तो ऑप्शन नंबर डी को यहाँ पे लॉक कीजिए। अगला देखिए 66 नंबर, कंप्यूटर का एम एस ऑफिस एक प्रकार का क्या है? एम एस ऑफिस देखिए हमारे जैसे कंप्यूटर में जितना भी हम आपके सामने ये कर रहे हैं, जैसे कुछ लिख रहे हैं, ये पूरा का पूरा खेल जो है एम एस ऑफिस ही कर रहा है, ठीक ना। तो एम एस ऑफिस जो है कंप्यूटर चलाने वाला एक सिस्टम सॉफ्टवेयर है, तो ऑप्शन नंबर ए को यहाँ पे लॉक कीजिए। अगला देखिए सिक्सटी सिक्स, सिक्सटी सेवन नंबर, खगोलीय दूरी को कैसे मापा जाता है? प्रश्न जो है ये आपका रिपीट हो चुका है, जो, जो कि मैंने आपको पीछे गलती करा दिया था कि लाइट का था, ठीक ना। तो यही ना है प्रकाश वर्ष, बताया था ना कि प्रकाश वर्ष से जो है दूरी को हम मापते हैं, लंबी लंबी दूरी, लेकिन ऑप्शन में क्या बताया था कि प्रकाश को नापते हैं, जो कि गलत था, तो वही यहाँ पे कंफर्म हो गया है, ठीक ना। खगोलीय दूरी को कैसे मापा जाता है? प्रकाश वर्ष। जैसे यहाँ से आसमान, आसमान को हम नाप सकेंगे क्या फीता उता लेकर के? संभव नहीं है। तो वही है प्रकाश लाइट की, यानी कि प्रकाश लाइट, प्रकाश वर्ष के सहयोग से हम लोग आसमान की दूरी को माप सकते हैं कि कितना किलोमीटर, कितना हजार किलोमीटर है, ठीक ना। तो अगला देखिए प्रश्न है कि वायु प्रदूषण के संदर्भ में पीएम का क्या मतलब है। देखिए पीएम कई प्रकार के होते हैं, एक होता है पीएम प्रधानमंत्री जिसको कहते हैं प्राइम मिनिस्टर, एक पीएम होता है घड़ी वाला पीएम, जैसे आप मोबाइल में अभी देखिए पीएम लिखा होगा आठ बजकर पंद्रह पीएम, नौ बजकर बीस पीएम, ये रहता है ना ऐसे करके एएम पीएम। तो एक एएम का मतलब होता है एंटी मेरिडियन, पीएम का मतलब होता है पोस्ट मेरिडियन। जैसे आप रात में देखिएगा तो घड़ी के बाद रहेगा पीएम, बारह बजे के बाद पीएम, दोपहर बारह बजे के बाद रहता है पीएम मतलब पोस्ट मेरिडियन, और बारह बजे दोपहर बारह बजे के पहले रहेगा एएम, उसको बोलते हैं एंटी मेरिडियन। और एक होता है प्राइम मिनिस्टर, लेकिन ये जो है एयर पॉल्यूशन के क्षेत्र में, यानी कि हवा के क्षेत्र में जो है ये आपका क्या होता है पीएम का मतलब, तो इसका पूरा नाम होता है पार्टिकुलेट मैटर, ठीक ना। तो देख लीजिएगा कैसा वाला फुल फॉर्म पूछता है। अगला देखिए सिक्सटी नाइन नंबर, सांड। सांड मतलब क्या, जैसे कि गाय का पति, ठीक ना, गाय का हस्बैंड उसको कहते हैं सांड, ठीक ना। तो सांडों को वश में करने वाला खेल जलीकट्टू किस राज्य में प्रसिद्ध है? जलीकट्टू जो है सांड को बस करने वाला एक त्यौहार है और ये तमिलनाडु में मनाया जाता है, तो ऑप्शन नंबर सी। लेकिन यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट जो है इसको रोक दिया है, क्यों? क्योंकि सांड को बस में करना मतलब ऐसे सांड से लड़ना, सिंह वगैरह भोग देगा तो क्या कीजिएगा, चल जाइएगा दुनिया छोड़ के, इसलिए सुप्रीम कोर्ट इसको जो है फिलहाल रोक लगा दिया है। तो बढ़िया किया है वैसे।
वैसे भी मान अभी देखिए आदमी जितना मूर्ख वाला काम करता है, कैसा कैसा खेलर खेलता है समझ में नहीं आता है। तो ये जो है क्या कोई मतलब हुआ, सांड को बस में करना मतलब उससे लड़ना। सुप्रीम कोर्ट इसको बंद किया है, इसका नाम है जलीकट्टू। ये रेलवे ग्रुप डी के 2018 में पूछा प्रश्न गया है। अगला देखिए 70 नंबर, किस नदी को दक्षिण गंगा कहा जाता है? मैंने अभी आपको थोड़ा देर पहले बताया है, गंगा नदी भारत की सबसे लंबी नदी है और दूसरी लंबी नदी है आपका गोदावरी, और गोदावरी नदी को ही दक्षिण गंगा कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर सी। 71 नंबर देखिए प्रश्न, किस गैस का प्रयोग खाना पकाने के लिए किया जाता है? जैसे हमारे घर घर में किचन में जो वो सिलेंडर रहता है, सिलेंडर, उस सिलेंडर को कहते हैं ना कि एलपीजी कहता है ना, एलपीजी वाला सिलेंडर भरा रे खाना बनाओ रे, तो वही है एलपीजी। एलपीजी गैस का उपयोग जो है हम खाना बनाने के लिए घर में इस्तेमाल करते हैं। उसका पूरा नाम होता है लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस। एल से लिया एल पेट्रोलियम, एल से लिया लिक्विफाइड से लिया एल, पेट्रोलियम से लिया पी, गैस से लिया जी, हो गया एलपीजी गैस, एलपीजी। ठीक। अगला देखिए 72 नंबर, स्वतंत्रता सेनानी भगत सिंह को किस वर्ष फांसी दी गई थी? 1931 में, ऑप्शन नंबर बी। अगला देखिए 73 नंबर, ऑडियो हेडफोन का आविष्कार किसने किया था? यहाँ आप देख सकते हैं ये है हेडफोन, एक होता है ईयरफोन, ईयरफोन मतलब सिर्फ कान में ही लगेगा जो कि छोटा वाला रहता है। हेडफोन होता है पूरे सिर पर लगने वाला, जैसे कि पूरा हेलमेट, जैसे लड़की लोग एगो हेयर बैंड शायद ऐसे करके आता है ना सिर पर जो लगाती है बाल को उड़ने से रोकने के लिए, उसी तरीके से ये बैठ गया, मतलब हो गया ये हेडफोन। और हेडफोन का आविष्कार जो किया था नथानुएल बाल्डविन, तो ऑप्शन नंबर बी। आप देख सकते हैं इस लड़की को किस मस्ती में सुन रही है हेडफोन के माध्यम से सॉन्ग वगैरह जो भी। आगे देखिए 74 नंबर प्रश्न, भारतीय करेंसी नोटों के पिछले भाग पर कितनी भाषाएं मुद्रित होती है? आप कोई भी रुपया या फिर नोट देख लीजिए, 10 रुपया, 20 रुपया, 1000, 20,000, जब तक नोट चलता है भारत में 2000 तक का अधिकतम चलता है ना, तो सबके पीछे में देखिएगा ना तो यहाँ पे कई भाषा में लिखल रहता है। जैसे ये है 10 रुपया का नोट, तो सब लिखल है 10 रुपया, 10 रुपया, 10 रुपया ऐसे करके। इसको जब आप काउंट कीजिएगा ना तो ये 15 गो होगा, एक दो ऐसे करके गिन लीजिए, चेक कर लीजिए आप नोट निकाल करके, तो कितना होता है, 15 भाषाएं में लिखा रहता है। तो ऑप्शन नंबर सी। अगला देखिए, पानी से हाइड्रोजन को अलग करने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तो ये होता है आपका विद्युत विघटन, तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे सही जवाब होगा। अगला देखिए 76 नंबर, किस वर्ष में भारत ने पहली बार राष्ट्रमंडल खेलों की मेजबानी की थी? पहली बार जो है अपना प्यारा देश हिंदुस्तान राष्ट्रमंडल खेलों में मेजबानी की थी, उस वर्ष का नाम है 2010। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। और देखिए राष्ट्रमंडल खेल की शुरुआत कब हुई? 1930 ईस्वी में, कहाँ से? हैमिल्टन से। और भारत पहली बार राष्ट्रमंडल खेल में भाग कब लिया था? 1934 में, कहां पर? लंदन में हुआ था। और 1934 में ही बिहार में भूकंप आया था जबरदस्त, जो कि मुंगेर शहर पूरी तरीके से ध्वस्त हो गया था। आप देख लीजिएगा मुंगेर का किला वगैरह जो ध्वस्त हुआ था, यही 1934 के भूकंप में हुआ था, तगड़ा वाला भूकंप आया था। अगला देखिए 77 नंबर, बिहार की सबसे लंबी राष्ट्रीय सड़क मार्ग कौन है? एनएच।
नेशनल हाईवे, एनएच का मतलब क्या होता है? नेशनल हाईवे। और बिहार की सबसे लंबी नेशनल हाईवे है एनएच इकतीस, ऑप्शन नंबर सी। ये बेसिकली जो है बिहार में ज्यादातर आपका इधर से गुजरती है, पटना होते हुए बेगूसराय के रास्ते, बेगूसराय खगड़िया, खगड़िया में महेशकूट जो है इधर से चलते चलते इधर चल जाती है, पूर्णिया होते हुए नौगछिया होते हुए आसाम चल जाती है। इसलिए इस रोड को क्या कहा जाता है? आसाम रोड, ठीक ना, आसाम रोड। अगला देखिए 78 नंबर, एक रुपये के नोट पर किसके हस्ताक्षर होता है? एक रुपया का नोट आपने देखा होगा, सिक्का तो वैसे होवे न करता है, तो एक रुपया का एक नोट भी होता है, देखिएगा आप, तो उस पर जो हस्ताक्षर होता है केंद्रीय वित्त सचिव का होता है, उस पर इस पीछे में देखिएगा सिग्नेचर किया रहता है केंद्रीय वित्त सचिव का। लेकिन एक रुपये के नोट को छोड़कर जितना भी नोट है, पांच रुपया, दस रुपया, बीस रुपया, पचास, एक सौ, दो सौ, पाँच सौ, एक हजार, दस हजार, जितना है दो हजार तक का, सब में जो है आरबीआई के गवर्नर का हस्ताक्षर होता है। लेकिन इकलौता एक रुपया है जिसपे कि केंद्रीय वित्त सचिव का हस्ताक्षर होता है। तो इसमें आपको कंफ्यूजन नहीं होना है, ऑप्शन नंबर डी को लॉक कर लीजिए। एक किताब है अग्नि की उड़ान, इस पुस्तक के लेखक कौन है? एपीजे अब्दुल कलाम है, missile man doctor APJ Abdul Kalam, option number C. अच्छा आप लोग बताइएगा एपीजे अब्दुल कलाम भारत के कौन से नंबर के राष्ट्रपति रहे हैं? अगला देखिए 80 नंबर प्रश्न, भारत में किसी भी राज्य के प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन थी? मुख्यमंत्री की बात करें यानी कि सीएम, सीएम मतलब चीफ मिनिस्टर, हिंदी में मुख्यमंत्री। ये भारत की पहली मुख्यमंत्री बनी थी सुचेता कृपलानी जी, उत्तर प्रदेश की। 81 नंबर प्रश्न, इनमें से कौन सा विद्युत आवेश का सुचालक है? विद्युत आवेश का सुचालक है तांबा, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट आंसर होगा। अगला देखिए 82 नंबर, कूडनकुलम परमाणु ऊर्जा संयंत्र किस राज्य में है? कूडनकुलम परमाणु ऊर्जा संयंत्र जो है ये आपका तमिलनाडु में है। इसका इंग्लिश में नाम ऐसे होता है कूडनकुलम न्यूक्लियर पावर प्लांट, ठीक ना। कूडनकुलम तो नाम रहबे करेगा इंग्लिश में भी, परमाणु को हो जाएगा न्यूक्लियर, ऊर्जा को हो जाएगा आपका पावर, संयंत्र मतलब प्लांट। तो कूडनकुलम न्यूक्लियर पावर प्लांट जो है आपका तमिलनाडु में है। 83 नंबर देखिए, चाय, चाय जो हम लोग पीते हैं, चाय सबसे ज्यादा किस शहर में होता है? मतलब इस जैसे कि खगड़िया के बारे में हमको बताया था, हम आपको क्या बताए थे कि मक्का के क्षेत्र में यह अग्रणी है एशिया में। उसी प्रकार जो है चाय के उत्पादन के मामले में ये आपका दार्जिलिंग एक शहर है, दार्जिलिंग, ठीक ना। ये शहर जो है चाय के उत्पादन में सबसे टॉप पर रहता है, इसलिए आप कई बार प्रचार में सुने होंगे कि दार्जिलिंग का चाय पीजिए, दार, दार्जिलिंग का, ठीक ना। तो वही है दार्जिलिंग का चाय। और दार्जिलिंग जो है ये आपका असम में नहीं है, कहाँ पर है? ये है पश्चिम बंगाल में, ठीक। लेकिन आपसे यहीं पे पूछ ले कि चाय के उत्पादन में सबसे बड़ा राज्य यानी कि किस राज्य में सबसे ज्यादा चाय का उत्पादन होता है, शहर के जगह पर आपको राज्य दे दे तो ध्यान रखिएगा असम, लेकिन शहर पूछे तो होगा आपका दार्जिलिंग। दार्जिलिंग जो है असम में नहीं है, ये बात ध्यान रखिएगा, ये है पश्चिम बंगाल में। अगला देखिए 84 नंबर, मगरमच्छ के बच्चे को क्या कहा जाता है? मगरमच्छ जो कि पानी में रहती है, इसके बच्चे को क्या कहा जाता है? इसका भी बच्चे होंगे तो इस बच्चे का नाम होता है हैचलिंग, ठीक ना, हैचलिंग।
मगरमच्छ जो है सरीसृप वर्ग यानी कि रेप्टाइल के प्राणी है। रेप्टाइल मतलब क्या, जैसे कि जितना भी धरती पर बॉडी होगा यानी कि प्राणी है जिसका छाती, छाती समझ रहे हैं ना, छाती अगर जमीन से लग गया, जमीन लगा करके वो चलता है तो वो हो जाएगा रेप्टाइल। जैसे घर में छिपकली होता है, छिपकली जिसको आम भाषा में गिरगिट वगैरह भी कहा जाता है, तो छिपकली को जो है देखिएगा तो उसका छाती जमीन पे लगता है, दीवार में भी चलेगा तो उसका छाती जो है सटले रहेगा। तो ये किस में आएगा, रेप्टाइल में। तो इसका आप साफ उदाहरण ध्यान में रखिएगा याद, कि जिसका भी बॉडी का जो है छाती अगर जमीन में सट गया तो वो हो जाएगा आपका मगरमच्छ, अति सरीसर्प यानी कि रेप्टाइल। तो इसके कुछ उदाहरण है जैसे छिपकली, सांप, घड़ियाल, कछुआ, ये सब का छाती जो है जमीन में लगता है, तो ये सब होगा सरीसर्प यानी कि रेप्टाइल। तो मगरमच्छ के बच्चे को कहते हैं हैचलिंग। अगला देखिए 85 नंबर प्रश्न, स्वतंत्र भारत के प्रथम गृह मंत्री कौन थे? आजादी के बाद फर्स्ट होम मिनिस्टर कौन थे? तो ये थे आपका सरदार वल्लभ भाई पटेल जी। तो ऑप्शन नंबर सी। 86 नंबर प्रश्न देखिए, बैंकों का बैंक किसे कहा जाता है? Which bank is called the bank of bank? बैंकों का बैंक कहा जाता है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को, आरबीआई की। आरबीआई की स्थापना जो है 1 अप्रैल 1935 को हुआ है, लेकिन आरबीआई का राष्ट्रीयकरण जो है उन्नीस सौ उनचास में हुआ है, इसको आप ध्यान रखिएगा। और आरबीआई का हेडक्वार्टर कहाँ है? मुंबई में है। किस क्रिकेटर ने विश्व कप टी ट्वेंटी क्रिकेट में एक ओवर में छह छक्के लगाए थे? तो ये तो बहुत आसान है, क्योंकि भारत में जो है क्रिकेट के दीवाने बहुत है, क्रिकेट के दीवाने बहुत सारे हैं, तो इसको आप कभी भूलिएगा भी नहीं। युवराज सिंह है, 2010 में हुआ था। एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक प्राप्त करने वाली पहली मुक्केबाज भारतीय महिला कौन थी? एशियाई खेल में जो है गोल्डन मेडल जीतने वाली, गोल्ड मेडल जीतने वाली पहली भारतीय महिला मुक्केबाज कौन थी? इनका नाम है मैरी कॉम। तो option number B, Mary Kom को जो है 2014 में एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक मिला था। और मैरी कॉम किस राज्य से है? मणिपुर से है। मणिपुर की राजधानी कहाँ है? इम्फाल है। अगला देखिए, किसका उपयोग करके वेब पेज बनाया जाता है? गूगल में देखिएगा जो वो पेज होता है कोई भी चीज खोजने के लिए, उसको कहते हैं वेब पेज। तो इसको जो है कौन तैयार किया था, मतलब किसका उपयोग करके बनाया जाता था? बनाया जाता है H T M L. H T M L का पूरा नाम कभी कभी पूछ लेता है। एच टी एम एल का पूरा नाम होता है hyper text markup language, hyper text markup language. और इंटरनेट पर खोलने वाला पहला पेज जो होता है उसको वेब पेज कहते हैं। 90 नंबर प्रश्न देखिए, चंद्रयान फर्स्ट को किस वर्ष छोड़ा गया था? चंद्रयान जो है ये छोड़ा गया था फर्स्ट वाला 2008 में, ऑप्शन नंबर बी। और चंद्रयान फर्स्ट को किसने छोड़ा था? इसरो छोड़ा था, इसरो छोड़ा था। इसरो का पूरा नाम क्या होता है? इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। ठीक।
और इसरो का हेडक्वार्टर है बेंगलुरु। बेंगलुरु जो है कर्नाटक की राजधानी है। और इसकी स्थापना किसने किया था? विक्रम साराभाई जी ने। और इसकी स्थापना कब हुई? आज़ादी के दिन 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को। 15 अगस्त को मनाते हैं ना स्वतंत्रता दिवस, तो ध्यान रखिएगा 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को जो है इसरो की स्थापना की गई है। और वर्तमान इसके डायरेक्टर है के सिवन। टीन का प्रतीक क्या है? टीन का प्रतीक जो है एस एन होगा, ऑप्शन नंबर सी। तो देखिए टीन का परमाणु क्रमांक कभी कभी पूछा जाता है 50 होगा। और टीन का लैटिन नाम क्या है? स्टेनम। और यही स्टेनम से निकाल के बनाया है एस एन, जो कि टीन का सिंबल है। 92 नंबर प्रश्न देखिए, बंगाल के विभाजन का आदेश किसके द्वारा दिया गया था? बंगाल के विभाजन का आदेश जो है लॉर्ड कर्जन ने दिया था, option number A. Lord Curzon जो है बंगाल के विभाजन का मतलब बंगाल के विभाजन को कब किया था? 1905 में। भारत में राज्यपाल की नियुक्ति कौन होता है, कौन करता है? जैसे कि बिहार के वर्तमान में राज्यपाल कौन है? फागू चौहान है ना, जिसको इंग्लिश में गवर्नर कहते हैं, G O V E R N O R, governor, ठीक। तो ये भारत में राज्यपाल की नियुक्ति किसी भी राज्य में होगा ना तो उसको नियुक्त करता है राष्ट्रपति, यानी कि प्रेसिडेंट के द्वारा जो है राज्यपाल की नियुक्ति होती है। और अनुच्छेद एक सौ बावन के तहत राज्यपाल की नियुक्ति होती है। संविधान के एक सौ बावन में यह बताया गया है कि एक राज्यपाल होगा राज्य में और इसकी नियुक्ति जो है राष्ट्रपति करते हैं। और राज्यपाल राज्य का संवैधानिक प्रमुख होता है। जैसे देश का संवैधानिक प्रमुख कौन होता है? राष्ट्रपति। उसी प्रकार राज्य के लिए होता है राज्यपाल। हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो ये हुआ था आपका Bhagat Singh, option number D. तो देखिए वर्ष 1924 ईस्वी में हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना की गई थी। क्या नाम है? हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन। ध्यान रखिएगा इसमें रिपब्लिक नहीं लगल है अभी 1924 में, ठीक है ना, सॉरी सोशलिस्ट नहीं लगा है इसमें। देखिएगा हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन, लेकिन यहाँ पे है सोशलिस्ट। 1924 में इसकी स्थापना हुई थी, लेकिन चार साल बाद 1928 में भगत सिंह ने इसका नाम बदल कर रख दिया हिंदुस्तान सोशलिस्ट। इस पे गौर कीजिएगा, सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन। अगला देखिए, भारत का प्रथम व्यक्ति किसे कहा जाता है? भारत का प्रथम व्यक्ति जो है कहा जाता है राष्ट्रपति को। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए 96 नंबर, दोनों चित्र देख लीजिए, एक है गेटवे ऑफ इंडिया, एक है लाल किला, ठीक ना। ये है गेटवे ऑफ इंडिया और दूसरा वाला है लाल किला। गेटवे ऑफ इंडिया कहाँ है? तो ये होगा आपका मुंबई में, ठीक ना। ये है मुंबई में गेटवे ऑफ इंडिया मुंबई में है, लेकिन लाल किला ये जो है दूसरे नंबर का ये है दिल्ली में, तो इसको आप कंफ्यूज नहीं कीजिएगा। 97 नंबर देखिए, नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? नालंदा यूनिवर्सिटी की स्थापना की थी कुमार गुप्त प्रथम, ठीक ना। यहाँ पे प्रथम इस तरह से भी लिख देता है कभी कभी, तो ध्यान रखिएगा कुमार गुप्त प्रथम जो है नालंदा यूनिवर्सिटी की स्थापना की थी। और एक बार प्रश्न पूछा गया था कि नालंदा विश्वविद्यालय का प्रथम वीसी, वीसी मतलब वाइस चांसलर कौन था? गोपा संभरवाल, गोपा संभरवाल। अगला देखिए 98 नंबर, महात्मा गांधी अपना राजनीतिक गुरु किसे मानते थे?
महात्मा गांधी अपना राजनीतिक गुरु गोपाल कृष्ण गोखले को मानते थे, तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे देखिए गोपाल कृष्ण गोखले जो है किसको अपना राजनीतिक गुरु मानते थे? एम जी रानाडे को। यानी कि महात्मा गांधी जी के गुरु के गुरु कौन थे? एम जी रानाडे। जैसे होता है ना दादा का दादा, तो वही प्रकार से है महात्मा गांधी के गुरु का गुरु कौन थे? एम जी रानाडे। इसको आप ध्यान रखिएगा। आ, कौन से रोग के उपचार में डायलिसिस किया जाता है? डायलिसिस जो है किस रोग के उपचार के लिए होता है? तो ये होगा आपका गुर्दा अगर किसी व्यक्ति का खराब हो जाता है तो उसमें जो है डायलिसिस का इस्तेमाल किया जाता है, जिसके बाद उसको ठीक किया जा सकता है। अगला देखिए वन हंड्रेड, एक सौ नंबर प्रश्न, रेफ्रिजरेटर का आविष्कार कब किया गया? रेफ्रिजरेटर जो आप लोग देखते हैं ठंडा वगैरह जो रहता है, रेफ्रिज, फ्रिज जिसको बोलते हैं कि फ्रिज लाओ रे, फ्रिज खरीद रे, तो वही ना है। रेफ्रिजरेटर का आविष्कार कब किया गया था? तो ये हुआ था आपका 1834 में, ऑप्शन नंबर ए। और रेफ्रिजरेटर यानी कि फ्रिज जो है कब हुआ था, इनका आ, मतलब जो है कौन तैयार किया था, कौन बनाया था इस फ्रिज को जो अभी हम लोग ठंडा करते हैं पानी वगैरह, इसका नाम था जोकोब पर्किंस। क्या नाम है? जोकोब पर्किंस। और ये अमेरिका के वैज्ञानिक थे यानी कि इन्वेंटर थे। और इसके आ, जो आपका आविष्कार हुआ था अठारह सौ चौंतीस में, one, one thousand eight hundred thirty four, eighteen thirty four, यही हुआ ना। एक सौ क्वेश्चन कंप्लीट। चलिए देखिए बहुत मेहनत लगता है, जो करना है कीजिए, आप उतना क्या बताएंगे। चलो देखो यहाँ पे अगला एक प्रश्न आपके लिए है, इंटरनेशनल महिला दिवस कब मनाया जाता है? इसमें जो है सबसे पहले हम आपको ये ए नंबर ऑप्शन को कहेंगे कि नहीं करने के लिए, ये गलत है, ये कीजिएगा तो गलत हो जाएगा। यही तीन ऑप्शन में से बताइएगा इंटरनेशनल महिला दिवस कब मनाया जाता है। नहीं पता है तो गूगल करके आंसर दीजिए, लेकिन कमेंट बॉक्स में आंसर जरूर दीजिएगा। आपको बता दें कि तेरह फरवरी को भारत में राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है, तो इसको नहीं करना है। लेकिन यहाँ पे प्रश्न है अंतरराष्ट्रीय यानी कि इंटर, इंटरनेशनल महिला दिवस। राष्ट्रीय महिला दिवस जो है भारत में मनाया जाता है तेरह फरवरी को, किसके जन्मदिन पर? सरोजिनी नायडू के जन्मदिन पर। तो यहाँ पे आपको इसका आंसर जरूर करना है। और आपको बता दें कि लंबी एपिसोड 300 क्वेश्चंस वाली वीडियो जरूर देख लीजिए। आपके स्क्रीन पर यहाँ पे दाहिने साइड आ चुका है, इसको आप क्लिक करके 300 क्वेश्चन जो मैंने आपके लिए कराया है उसको आप जरूर देख करके जाइएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, जय बिहार। बड़ों को नमस्ते, छोटे को प्यार, छोटी सी जिंदगी में खुश रहो यार। Thank you.